सो, दोस्तों जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल एंड दोस्तों टाइटल में भी आप लोगों ने देख ही लिया होगा, आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों कि आप Bina ATM Card Ke Phonepe account kaise bana सकते हैं। अब फोन पे अकाउंट दोस्तों बनाना तो बेहद ही सिंपल है, कोई भी बना सकता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बात होता है कि Bina ATM Card Ke हम यूपीआई पिन कैसे सेट करेंगे और दोस्तों बिना यूपीआई पिन के सेट करने के बाद हम किस तरीके से पैसा ट्रांसफर करेंगे, किस तरीके से किसी को पैसा भेजेंगे, किस तरीके से रिसीव करेंगे, पूरा प्रोसेस इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अगर आप लोगों ने यूट्यूब पे वीडियो देख देख के थक चुके हैं लेकिन आपका काम जो है दोस्तों नहीं बन पाया है अभी तक, दोस्तों आप Bina ATM Card Ke जो है Bina ATM Card Ke phonepe account नहीं बना पाए हैं, तो इस वीडियो को आज आपको कंप्लीट देखना है। क्योंकि दोस्तों यूट्यूब पे जो है पहली बार मैं ये प्रोसेस आपको दिखा रहा हूँ। आपको काफी तरीके का वीडियो आपको देखने को मिला होगा, लेकिन जो प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा वो दोस्तों प्रोसेस आपको अभी तक कोई नहीं बताया है, ना आगे आपको कोई बता पाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको पूरा कंप्लीट जानकारी बताते हैं कि किस तरीके से दोस्तों Bina ATM Card Ke हम लोग फोन पे अकाउंट बनाएंगे और चलाएंगे। अगर आप सभी को मैं बोल दूं कि वीडियो जो है पूरा देख करके जाना और वीडियो अगर आप सभी को पसंद आता है तो लाइक करना, चैनल पर अगर आप पहली बार आए दोस्तों इसी तरीके का वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों फोन पे एप्लीकेशन को आपको अनइंस्टॉल कर देना है आपके अपने मोबाइल से। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर जो है मेरे पास है फोन पे एप्लीकेशन, मैं इसको डिलीट कर दे रहा हूँ। और डिलीट करने के बाद आपको दोस्तों क्या करना है वो मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ से अनइंस्टॉल हो जाने के बाद आपको एक काम करना है, वो काम क्या करना है वो मैं आपको चलिए दिखा देता हूँ पूरा प्रोसेस। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक कर देना है एकदम ध्यान से, आप लोग लाइक करना भूल जाते हैं। एंड यहाँ पर दोस्तों लाइक करने के बाद आपको यहाँ पर जो लिख करके आ रहा है Bina ATM Card Ke phonepe account kaise banaen, उसके ऊपर में क्लिक करना है। और यहाँ पर दोस्तों आपको फोन पे ऐप का लिंक मिलेगा, इस पर आपको टाइप करना है। और टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ से जो है आपको फोन पे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है, आपके अपने मोबाइल पे डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर दोस्तों देखे थे ऑटोमेटिक जो है आपको प्ले स्टोर के ऊपर ले आएगा और यहाँ से आपको डाउनलोड करना है। तो चलिए मैं इसे फटाफट से डाउनलोड कर लेता हूँ, उसके बाद मैं पूरा प्रोसेस आपको दिखाता हूँ किस तरीके से सेटअप करना है, सारा जानकारी जानेंगे। फाइनली दोस्तों फोन पे एप्लीकेशन डाउनलोड हो चुका है, हम ओपन बटन में क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आपका मोबाइल नंबर ऑटोमेटिक दोस्तों आपके पास आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको एक चीज का ध्यान रखना है दोस्तों, आपके बैंक अकाउंट के साथ दोस्तों जो मोबाइल नंबर लिंक है उसी मोबाइल नंबर को आपको डालना है। अब यहाँ पर काफी लोग क्या करते हैं कि उनको बैंक अकाउंट कौन सा बैंक अकाउंट लिंक है वो पता ही नहीं रहता और दूसरा मोबाइल नंबर डाल देते हैं और फोन पे बनाने की कोशिश करते हैं और वो नहीं बना पाते हैं। तो आपको एक चीज का पता लगाना है कि आपने जो अकाउंट ओपन करवाया है, जो खाता आपने खुलवाया है, जिसका एटीएम कार्ड अभी अभी तक आपको नहीं मिला है और उससे आप फोन पे चलाना चाहते हैं, तो उसी मोबाइल नंबर को डाल करके जो है आपको लॉगिन करना है। तो चलिए मैं उस मोबाइल नंबर को डाल करके पहला प्रोसेस यहाँ पर कंप्लीट करता हूँ, लॉगिन करता हूँ। आपको भी लॉगिन कर लेना है, मैं लॉगिन करके आगे आगे का जानकारी दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों फाइनली यहाँ पर जो है फोन पे एप्लीकेशन हमारे पास इस तरीके का निकल के आ चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट में ही आपको एक ऑप्शन से मिलेगा, देख सकते हैं ऐड बैंक अकाउंट। तो यहाँ पर दोस्तों बैंक अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है। काफी लोग यहाँ पर गलती से कट कर देते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं कट कर दे रहा हूँ। तो यहाँ पर इनको फोन पे में बैंक अकाउंट जोड़ने का भी ऑप्शन नहीं मिलता है, तो आपको घबराना नहीं है। यहाँ पर आपको इस प्रोफाइल वाले ऑप्शंस पे टाइप करना है, जैसे कि मैं इस प्रोफाइल में क्लिक करता हूं, आपको भी टाइप करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा दोस्तों, देखते हैं ऐड बैंक अकाउंट, इस पे आपको क्लिक करना है।
और यहाँ से दोस्तों आपको जो है अपना बैंक अकाउंट को ऐड करना है। जैसे कि दोस्तों जो भी आपका बैंक में आपका अकाउंट होगा वो आपको यहाँ पर पूरा लिस्ट मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं एसबीआई बैंक यहाँ पर दिख रहा है, एचडीएफसी बैंक दिख रहा है, उसके बाद ICI bank of Baroda, Axis bank. तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखना है कि आपका कौन सा बैंक में आपका अकाउंट है। जैसे कि हमारा बैंक दोस्तों अकाउंट है यहाँ पर एचडीएफसी बैंक में, इसका ATM Card हमारे पास नहीं है तो हम एचडीएफसी को ऊपर क्लिक करेंगे। आपको भी इसी तरीके से क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर काफी लोग बोलेंगे कि सर हमारा बैंक का नाम नहीं शो कर रहा है, तो यहाँ पर आपको सर्च का एक ऑप्शन से मिल रहा है, सर्च बाय बैंक नेम। आपको इसमें दोस्तों क्लिक करना है। जो भी आपका बैंक अकाउंट होगा वो आप यहाँ से सर्च करेंगे और यहाँ पर दोस्तों सर्च करने के बाद आपका बैंक का नाम आ जाएगा, उसके ऊपर में क्लिक करेंगे। और इस तरीके से दोस्तों क्लिक करने के बाद आप लिंक करेंगे। चलिए मैं लिंक करता हूँ। इस तरीके का दोस्तों आपके सामने लिंक का एक ऑप्शन आएगा और ऑटोमेटिक दोस्तों आपका लिंक होके आ जाएगा। एंड यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं मुझे जो है एक ऑप्शन यहाँ पर मिल रहा है दोस्तों सेट पिन का, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है हमें एक ऑप्शन मिल रहा है, देख सकते हैं ATM Card का हमें नंबर मांगा जा रहा है। तो हमारे पास ATM Card का किसी प्रकार का दोस्तों कोई नंबर नहीं है, तो हम बैंक अकाउंट किस तरीके से लिंक करेंगे। बैंक अकाउंट तो लिंक हो चुका है, लेकिन हम यूपीआई पिन कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों देखने देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन हमें मिल रहा है डोनोट डेबिट कार्ड। इस पे दोस्तों हम टाइप करते हैं। तो टाइप करने के बाद दोस्तों हमारे सामने इस तरीके का पेज आता है। एंड यहाँ पर तो देख सकते हैं Bina ATM Card का हमें यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन कहीं पर भी नहीं आ रहा है। तो आपको घबराना नहीं है, आपको बस सिंपली से जो मैं बता रहा हूँ उसी प्रोसेस को आपको कंप्लीट करना है। इसको कट करके आपको होम पेज पर आना है। चलिए मैं होम पेज पे आता हूँ। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पर जो है फोन पे एप्लीकेशन के अंदर आ चुके हैं, वापस आ चुके हैं होम पेज पर। अब यहाँ पर हमें क्या करना है, कौन सा प्रोसेस हमें कंप्लीट करना है वो मैं आपको चलिए दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि आपका ATM Card नहीं है तो आपको कुछ भी नहीं करना है। आपको एक नजदीकी से दोस्तों आपको क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए पहले मैं इस प्रोफाइल में क्लिक करता हूँ, उसके बाद मैं प्रोसेस आपको समझाता हूँ। चलिए मैं फिर से इस प्रोफाइल में क्लिक करता हूँ और यहाँ पर दोस्तों आपका जो भी बैंक अकाउंट होगा ऐड वो आपको दिख जाएगा। जैसे कि हमारा देख सकते हैं एचडीएफसी बैंक दिख रहा है। तो यहाँ पर दोस्तों फिर से मैं क्लिक करूंगा ऐड बैंक अकाउंट, इस पर मैं फिर से टाइप करूंगा। और यहाँ से दोस्तों टाइप करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, आपको दोस्तों किसी भी नजदीकी मोबाइल दुकान पे जाना है। ध्यान से पहले सुनना समझना, उसके बाद जो मैं बता रहा हूँ उसी प्रोसेस को करना, तभी जाकर के आप फोन पे चला पाओगे, नहीं तो दोस्तों आप कभी जिंदगी में नहीं चला पाओगे। आपको दोस्तों नजदीकी मोबाइल की शॉप पे जाना है, दुकान पे जाना है और जाने के बाद दोस्तों वहां पर जाने के बाद आपको क्या करना है, एयरटेल पेमेंट बैंक का दोस्तों एक अकाउंट आपको ओपन करवाना है। एयरटेल पेमेंट बैंक दोस्तों आपका इस तरीके का अकाउंट ओपन होगा और आपके पास दोस्तों Bina ATM Card के दोस्तों इसमें बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा ऐड हो जाएगा दोस्तों। उसके बाद जो है आप Bina ATM Card के ही दोस्तों आप जो है एयरटेल पेमेंट बैंक चला सकते हैं और चलाने के साथ साथ दोस्तों आप फोन पे के अंदर लिंक करके किसी को भी दोस्तों ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, पैसा दे सकते हैं, भेज सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं। जैसे कि दोस्तों हमने यहाँ पर एयरटेल पेमेंट बैंक को लिंक कर दिया है, तो आपको नजदीकी दोस्तों मोबाइल की दुकान पे जाना है, एयरटेल के ऑफिस में जाना है और जाने के बाद आपको वहां पर जो है एयरटेल पेमेंट बैंक जरूरी से जरूरी आपको ओपन कराना है। ओपन कराने के बाद ही दोस्तों आप जो है फोन पे चला पाओगे बेहद ही आसानी से। बाकी दोस्तों अगर आपके पास ATM Card नहीं है तो आपको ATM Card इशू कराना पड़ेगा, लेकिन अगर आप Bina ATM Card के चलाना चाहते हैं तो आपको एयरटेल पेमेंट बैंक Zero balance saving account open कराना होगा। सौ रुपये लगेगा दोस्तों, आपका अकाउंट खुल जाएगा। आपको आधार कार्ड लेकर के जाना है और आपके पास दोस्तों सिम होगा कोई भी कंपनी का तो आपका अकाउंट वहां से खुल जाएगा। उसके बाद आप Bina ATM Card Ke Phonepe चला पाएंगे। तो यही प्रोसेस था दोस्तों, और बाकी कोई प्रोसेस नहीं है। वीडियो देखने से कोई फायदा नहीं, यही सही तरीका था। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब।